महाराष्ट्र में निर्दलीय सांसद Navneet rana का महाराष्ट्र सरकार से माफ़ी मांगने को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता ही होगा, Navneet rana और रवि राणा को राजद्रोह के आरोप में मुंबई पुलिस के द्वारा गिरफ्तार किया गया था और बाद में कोर्ट के द्वारा बोला गया कि उनके ऊपर राजद्रोह का आरोप बनता ही नहीं है। इस पर काफ़ी ज़्यादा बवाल भी मचा और मीडिया की टीम जो है वो महाराष्ट्र सरकार से क्वेश्चन पूछना स्टार्ट कर दी कि क्या अगर राजद्रोह का आरोप नहीं लगा उसके बावजूद भी पुलिस के द्वारा उनको ऊपर राजद्रोह का आरोप लगा के गिरफ्तार किया गया था, तो इस पर क्या महाराष्ट्र सरकार अब उनसे माफ़ी मांगेगी? तो इसको लेकर महाराष्ट्र के गृह मंत्री dilip walse patil ने मीडिया से बात किया है और उनके द्वारा एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया गया है, जहां पर उनके द्वारा महाराष्ट्र के गृह मंत्री dilip walse patil ने मामले पर आज तक से खुलकर बात की। पाटिल ने कहा कि पुलिस ने सोचकर राजद्रोह का चार्ज लगाया था, अब कोर्ट ने कुछ टिप्पणी की है, लेकिन जो Navneet rana करने जा रही थी वो गलत था। पाटिल ने कहा, Navneet rana से माफ़ी मांगने का सवाल ही नहीं उठता, अपनी हरकत के लिए उन्हें खुद जो है महाराष्ट्र सरकार से माफ़ी मांगनी चाहिए। जिस तरह से उन्होंने माहौल को बिगाड़ा था वो बहुत ही गलत था। ये सीधे-सीधे बोला गया है, वो भी महाराष्ट्र के गृह मंत्री dilip walse patil के द्वारा, और उनके द्वारा बोला गया है कि Navneet rana अपनी जगह पे पूरी तरह गलत थी। इसके अलावा केंद्र से सुरक्षा देने को लेकर भी उनके द्वारा टिप्पणी की गई, जहां पर उनके द्वारा बोला गया कि केंद्र से सुरक्षा देना पूरी तरह से गलत है। Navneet rana को जो केंद्र सरकार की तरफ से सुरक्षा दी गई थी वो पूरी तरह से गलत है, लेकिन ऐसी सुरक्षा लेकर भी कुछ करना कि आप किसी भी घर के बाहर जाकर आंदोलन करने की धमकी दें, यह और भी गलत है। उन्होंने कहा कि केंद्र बनाम राज्य एजेंसी का संघर्ष ना हो, इसकी कोशिश हम पूरी तरह से कर रहे हैं, लेकिन दुर्भाग्य से केंद्रीय एजेंसियां ज्यादती कर रही हैं, जिसकी वजह से हमें ये सब कुछ करना पड़ रहा है। देखते हैं आने वाले टाइम पे इस पर और क्या अपडेट आती है। लेकिन इसके साथ में उन्होंने ये भी बोला है कि हम इस केस में, अगर राजद्रोह के केस में जैसा कि राज ठाकरे के ऊपर भी आरोप लग रहे हैं, तो हम राज ठाकरे के खिलाफ में हो सकता है जल्द ही कार्रवाई करें। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।